नमस्कार मैं हूँ वसीम अक्रम और आप इस वक्त देख रहे हैं मेरे साथ CIV इंडिया नूस तो चलिए शुरू करते हैं खबरों का सिलसला CIV इंडिया नूस की सबी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबादर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहे हैं इस खबर के प्रायोजक है उज्जवल मॉडल स्कूल कप्तान गंज आजमगर एडबेशन जारी हरदोई की नवीन फलेवन सबजी मंडी में लगी भीशनाग से दस दुकाने जलकर खाक हो गई भीशनाग जनी की इस घटना में तस लाग से दिकर नुकसान हो गया है दमकल कर्मियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया हरदोई की इस शहर कोतवाली छेत्र के लखनव मार्क पर नवीन फलेवन सबजी मंडी इस्थित है यहां दुकान संख्या एक में एक आटो रिक्षा चार्ज करते समय अचानक शौट सर्किट से आग लग गई आग लगने से अफरा तफरी मच गई आग लगने की जानकारी मिलते ही आसपास के दुकानदार मौके पर पहुँचे और आग बुजाने का प्रयास करते हुए दमकल को इसकी सूचना दी इस दोरान आग ने भीशन रूप धारन कर लिया और देखते ही देखते दस दुकानों को अपनी चपेट मिलेकर दुकाने जलाकर खाक कर दी मामले के सूचना पाकर दमकल कर्मी मौके पर पहुचे और आग पर काबू पाने की कोशिश की दमकल की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका आकिस घटना में दस लाग से अधिक का नुकसान बताया जा रहा है पायर बेर्ट गाड़ी कितनी दर्माई है बहुत कंदम दो घंटे बाद आई जब मैंने भोल किया है तब एक घंटे बाद आई एक घंटे बाद आई हमारी सब्जी मंडी फेश टू की है सब्जी में लखन रोट पर इसी के मद्धिन नजर में और हमारे बैपारियों की भहिया आठ दुकाने बहुत भी ज्यादा नुकसान हो गया है उतमें बाहर दाना लगा था ट्रेट थी और सार्शक्टिस का कारण हाग लग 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 ल इन तर्शक नीचे के नीचे करलब लट बातिस दुकाने जो है उसमें आग लगी थी और इसमें उमें इसमें और को हमएं भी ज़आखा समिचना मिलने पार इसमें व्हेश प्रशा को प्शान किया और इसमें प्रिशाद लग लग लुपार की सथिंगा रोग वहिते की इ कितने लाग का नुक्सान होगा शरी अब ये इसका आख लान को कला है कौन माली कौन कुछ जो है कितनी देर में काबू पाया जासे करें इसके में काबू आना घंटे में लगवागी काबू किया कि जया मंदी चोकी छेते पर मोजुद था उजे सुचना मिले कि सब्धी मंदी सब्सक्राइब को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाएकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें